नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद कुमार CLC परिवार में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज अपन जो करने जा रहे हैं वो DIAMOND TEST SERIES का जो DANGAL04 है उसका हमारा पेपर सॉल्यूशन है। फोर्थ नंबर जो टेस्ट था उसका सॉल्यूशन अपन करने जा रहे हैं। ठीक, तो हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर कि हमारे पास में, अ, DANGAL04 में जो Full Syllabus Test है उसके बारे में अपन देख रहे हैं। देखो पहला क्वेश्चन है हमारा, If the R and H represent horizontal range and the maximum height of the projectile, projectile की क्या दी गई है बेटा अपन को, ये मैक्सिमम हाइट दी गई है। Then the angle of projection with the horizontal, horizontal के साथ में एंगल ऑफ प्रोजेक्शन क्या होगा। तो हमने क्या बोला कि भाई हमारे पास में R क्या हुआ करता है, U X to U X U I upon G हुआ करता, ऐसा कुछ लिखा करते हैं हम लोग। अगर हम लोग h की बात करें बेटा जी तो क्या लिखेंगे, U I square by two G. U X सब जानते हैं u cos theta और यू आई सब जानते हैं कि u sin theta होता है। अगर दोनों को डिवाइड किया जाए तो यहां से एक g ने g को मार दिया, यू आई ने यू आई को मार दिया। देख बेटा यहां लिखूंगा मैं इधर r अपॉन h, ध्यान से देखिए r अपॉन h, और देख इधर क्या बचेगा u x upon u, U I, U x upon U I, ये हुआ। ये टू एक्स टू इसके साथ भी टू ऊपर चला जाएगा तो फोर हो जाएगा बेटा। ये आया, देखो u को लिखेंगे u sin theta, इसे लिखेंगे u cos theta, ऐसा लिख दूं one upon tan theta equal to R upon four H, तो theta is equal to tan inverse four H upon R. तो ये हमारा करेक्ट आंसर हुआ किसके लिए बेटा, थीटा, एंगल ऑफ प्रोजेक्शन अपन को पता चल गया यहां से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फिर है हमारे पास एरर से जुड़ा हुआ सवाल है। क्या सवाल दिया गया बेटा आपको, टी और ये फॉर्मूला दिया गया है, आपको बोला गया है लेंथ ये है जिसको मेजर किया गया है वन एम एम एक्यूरेसी से, यानी लिस्ट काउंट दिया गया है वन एम एम, तो और 50 सेकंड। बेटा ये नंबर ऑफ ऑसिलेशन कोई काम का नहीं है हमारे पास, हमारे काम का क्या है बेटा ये 50 सेकंड। भाई आपने क्लॉक से कितना मेजर किया तो एरर कितने की होगी, जितना सेकंड मेजर करोगे उसमें लिस्ट काउंट के बराबर। तो लिस्ट काउंट का मतलब कितना दिया अपन को बेटा, 1 सेकंड। हमको जी में गलती निकालनी है तो जी इज इक्वल टू यहां से निकालता हूं एल अपॉन टी स्क्वायर, इसको लिखना चाहो तो delta G upon G equal to delta L upon L plus two delta T upon T हो जाएगा बेटा। आई बात समझ में? आगे देखते हैं बेटा, डेल्टा एल की जगह क्या लिखूंगा, 0.1। क्यों? क्योंकि बेटा ये एमएम में है और ये किस में है हमारा, सेंटीमीटर में, तो ये अपॉन डिवाइडेड दोनों को सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया, plus two times into one second over fifty. तो देख बेटा ये हो गया 0.01 प्लस 0.04, यही हुआ। कितना आया ये 0.05। ये किसका वैल्यू आएगा बेटा, डेल्टा जी बाई जी का वैल्यू। अगर परसेंटेज में निकालेंगे क्या 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे भाई, तो हमने इसको 100 से मल्टीप्लाई किया तो आंसर क्या बन गया हमारा 5%। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, देखो particle of mass this, mass दिया गया है, subjected to a force vary with distance, if start journey from rest, यहां से यानी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है बेटा, u बराबर 0, आपको वेलोसिटी चाहिए कहां पर, 12 पे चाहिए। तो बेटा वर्क एनर्जी थ्योरम क्या कहती है, work done due to all the force is equal to K final minus K initial. क्या इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जीरो रही होगी यार, क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी क्या है हमारा जीरो है, तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी क्या है हमारी जीरो। अब वर्क डन क्या होगा बेटा, क्या इसका एरिया ही तो होगा यार, इसका एरिया निकालता हूं बेटा, पहले इस ट्रायंगल का निकाल लेता हूं मैं ना, तो क्या होगा one by two base into height. क्या जैसा ट्राइंगल ये है वैसा ही सिमेट्रिक ये है, तो इसको क्या कर दूंगा मैं टू टाइम्स प्लस इस वाले को निकालूंगा तो ये four into ten forty equal to one by two M, M कितना दिया zero point one into V square. देखो ये टू से टू कैंसिल, ये फोर्टी फोर्टी एटी, एटी को टू से मल्टीप्लाई किया तो वन सिक्सटी आया बेटा, एक सौ साठ। इसको नीचे भेजोगे तो जीरो आ गया, we square, तो वी का वैल्यू कितना आया बेटा चालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन हुआ एरर यूनिट डायमेंशन का सवाल हुआ, वेलोसिटी दी गई है आपको, pressure upon x, then the dimension of x क्या होगा बेटा, एक्स की डायमेंशन क्या होनी चाहिए। देखो वेलोसिटी स्क्वायर लिख देता हूं, प्रेशर अपॉन एक्स, तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा pressure newton upon metre square into velocity का स्क्वायर, तो मीटर स्क्वायर सेकंड स्क्वायर। आया कि नहीं आया बोल बेटा, लिखा वेलोसिटी को अपन ने। अब देख न्यूटन को क्या लिखूंगा बेटा, m इंटू ए, न्यूटन को मतलब kg into metre per second square into second square metre square metre square. देखो सेकंड ने सेकंड को मार डाला बेटा, एक मीटर ने मीटर को भी मार दिया, तो एम एल की पावर माइनस का थ्री, तो एम एल की पावर माइनस थ्री डायमेंशन आया। Next question, a person travelling on a straight line move with uniform velocity v1 for a distance x and with uniform velocity v2 for next equal distance then average velocity। बेटा ऐसा कहा गया कि भाई मान लो हम a से b तक गए बेटा, दो भाग में चले, पहला आधा दूरी चले v1 से, अगला आधा दूरी चले v2 से, तो एवरेज चाहिए। भाई एवरेज तो सिखाया जाता है total distance upon total time. बेटा इससे में टाइम लगेगा डिस्टेंस अपॉन रफ्तार, डिस्टेंस अपॉन रफ्तार, एक्स कॉमन लेके काट दिया तो बचेगा क्या, ये एवरेज स्पीड आई बेटा जी। आई बात समझ में? तो यहां से इसको सोल्व करोगे तो ऐसा लिख सकते हैं, इसको नीचे भेज दो two by V equal to one by V one plus one by V two, इसको अरेंज करके लिखा तो यह आया। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, a block flow follows the path as shown in figure from height h, it radi if the radius of the circular path is r, बेटा ये r है, then the relation that hold good to complete full cycle. एक बात बताओ, इस ब्लॉक को यहां छोड़ा जाए तो यहां वेलोसिटी होगी कितनी? मेरे हिसाब से तो रूट टू जी एच होगी बेटा, और ये जो वेलोसिटी है वो बड़ी या बराबर होनी चाहिए पूरे सर्कल होने के लिए, क्या रूट फाइव जी आर के होनी चाहिए यार? नहीं आया क्या? क्या रूट जी ने रूट जी को मार डाला? तो ये क्या आया, टू एच बड़ा या बराबर फाइव आर के, तो एच का वैल्यू किसके बराबर आएगा, फाइव बाई टू आर। ये लो करेक्ट आंसर मिला अपन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, आरबीडी से जुड़ा हुआ सवाल है हमारा कि एक छड़ है पीक्यू, ये कोई छड़ है, इसको यहां से हिंज किया गया बेटा, अचानक से इस रस्सी को काट दिया गया, इस रस्सी को काटेगा तो नीचे क्या लगेगा यहां एमजी, तो बड़ा टॉर्क लगेगा। देख क्या लिखूंगा, टॉर्क बराबर I alpha equal to M G into क्या लिखा करेंगे बेटा, एल बाई टू। अरे टॉर्क बराबर आई अल्फा होता है यार, तो एफ क्या यही है जो इसको घुमा के नीचे लाएगा? बेटा आई की जगह क्या लिखेगा, क्या रोड के एक सिरे से M L square by three होता है हमारा, तो हम क्या लिखेंगे, अल्फा निकालेंगे, एम से एम कट गया, सॉरी एल से एल कट गया, तो ये हमारे पास अल्फा का जो वैल्यू आएगा three by two G by L, ये लो आंसर हो गया three by two G by L. Next question अगला है, पी दिया गया है बेटा, momentum is given then acceleration of the particle. एक बात समझ में आई मुझे, पी दिया गया है, मैं एफ को जोड़ता हूं, एफ बराबर डीपी बाई dt। क्या एफ आ गया तो क्या एफ को ma के बराबर लिख सकते हैं बेटा? तो चाहिए क्या है, ए चाहिए एक्सेलरेशन। तो यार यहां से अगर मुझे एक्सेलरेशन चाहिए तो मैं क्या लिखूंगा, वन बाई एम, एम कितना किलो है, तीन किलो, इसका डिफ्रेंशिएशन कर दो, बारह T I cap plus seven J cap, ये तो जीरो हो जाएगा, तो हल करेंगे, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, four T I cap plus seven by three J cap, ये आ गया हमारा सेकंड आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन If F W1, W2, W3 represent the work done in the moving a particle from A to B. तीन रास्ते हैं, हम लोग तीनों में इधर से इधर गए बेटा। In gravitational field, gravitational field at a point mass m, find the correct relation between W1, W2, W3. बेटा ग्रेविटेशनल फील्ड में अगर आप किसी भी पथ के अलोंग इनिशियल से फाइनल तक जाते हैं, तू चाहे इधर से चला जा, चाहे पूरी दुनिया में घूम के चला जा, अगर वो कंजर्वेटिव फोर्स है, संरक्षी बल है, तो क्या किया गया कार्य सभी रास्तों में समान रहेगा, तो सभी का वर्क डन क्या रहेगा, कंजर्वेटिव फोर्स के लिए सेम रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बोला गया है कि maximum force so that block does not move. देखो बेटा, कंपोनेंट तोड़ता हूं इधर का, क्या लिखूंगा, F को 60, तो F बाई टू हो गया हमारा, F को 60 का मतलब F बाई टू हो गया। इधर क्या लिखा गया, root three by two F हो गया हमारा। समझ गए बात को। ऊपर क्या लगेगा बेटा, नॉर्मल लगेगा इधर, तो हम क्या कहें, नीचे क्या लगेगा, एम जी। तो देख भाई, ये जो फोर्स चाहिए आपको एफ बाई टू, ये फोर्स ये बड़ा या बराबर होना चाहिए किससे, फ्रिक्शन से। क्या तभी तक तो रुका हुआ रहेगा यार, सॉरी रुका हुआ रहेगा कि क्या रहेगा, लेस देन इक्वल टू होना चाहिए। ये मैंने गलत लिख दिया, लेस देन इक्वल टू, ताकि ना चले, घर्षण बड़ा होना चाहिए, फ्रिक्शन बड़ा होना चाहिए। म्यू एन, एन को क्या लिखेगा, M G plus root three by two F, ये हमारा ये आ गया बेटा। एफ का वैल्यू निकालना है, एफ का वैल्यू अपन को निकालना है, तो हम लोगों को म्यू दिया गया है बेटा जी, मैं म्यू की जगह भी वैल्यू रख लूंगा। एक बार इसको हल कर लाता हूं, एफ वाले को बाहर निकाल लेता हूं बेटा। देख यहां एफ एक आ गया, इसको उधर ले जाऊंगा तो बचेगा क्या बेटा, माइनस का रूट थ्री बचेगा, म्यू रूट थ्री बचेगा, सॉरी इसके साथ में म्यू भी मल्टीप्लाई होगा, इक्वल टू लिख दिया मैंने एक बार म्यू एम जी। इतनी बात सबको समझ आ गई। अब हम लोग इसको हल करें, F इक्वल टू म्यू का वैल्यू है one by two root three into M G, root three into ten, ये तो mu M G upon one minus root three one by two root three.
रूट थ्री रूट थ्री को मार दिया, रूट थ्री रूट थ्री को मार दिया, यहां से दो से दो कट जाएगा बेटा, कितना आएगा, पांच आएगा। One minus one by two हो गया, देख लो कोई गड़बड़ ना हो जाए कहीं पर कैलकुलेशन में। तो one by one minus one by two, तो वन बाई टू बचेगा, तो ये कितना आ गया हमारा, टेन आंसर आ गया। ये लो नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, sphere rolls down on an inclined plane of inclination theta, what is the acceleration as the sphere reaches the bottom? बेटा एक्सेलरेशन का फॉर्मूला बन जाता है हमारा g sin theta upon one plus I upon m r square, यही लिखा जाएगा एम आर स्क्वायर। बताओ सॉलिड स्फीयर के लिए क्या आई होता है? आई होता है टू बाई फाइव, तो one plus two by five हो गया, तो टू बाई फाइव हुआ तो बेटा कितना मिला ये five by seven g sine theta, five by seven g sine theta. Next question, diameter of two planets are in the ratio, planet के रेशियो के डायमीटर दिए गए, मतलब रेडियस का रेशियो दे दिया गया आपको, समझो बात को। फिर क्या दिया गया, डेंसिटी का रेशियो दिया गया one by two, the ratio of g. बेटा जी को क्या लिखा करते हैं, generalise G M by R square, diameter square लिख दो। मैं कह दूं कि एम को क्या लिखूं, घनत्व, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, तो rho into R cube, R cube से तो ये बचेगा बेटा प्रोपोर्शनलिटी में, तो G one by G two बराबर rho one by rho two into R one by R two. देखो बेटा डायमीटर ऑफ द प्लेनेट्स ये रेशियो दिया गया है फोर इज टू वन, फिर दिया गया है their mean densities one is to two, तो दो से दो कट गया, आंसर आ गया टू इज टू वन बेटा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला फिर आरबीडी से कोलिजन से जुड़ा हुआ सवाल है कोलिजन का, मोमेंटम कंजर्वेशन। एक छड़ एबी जिसका द्रव्यमान, इसका मास दिया कैपिटल एम, लंबाई एट एल दी गई है, एम स्मॉल एम इसका द्रव्यमान है, वी नोट से चल रहा है, टक्कर के पश्चात ये जो छोट छड़ का द्रव्यमान के अंदर है बेटा, कोलिजन के बाद में ये कितने से जा रही है, वी नोट बाई एट से, और जो पार्टिकल है वो कितने जाएगा, वी नोट बाई फोर से, तो इसका रेशियो हमारा क्या होगा, तो हम क्या लगाएंगे, मोमेंटम कंजर्वेशन। देख क्या लिखेंगे, m into V naught is equal to m into V naught by four plus capital M V naught by eight. ये लो खत्म कहानी, उल्टा बोल दिया मैंने। देखो बेटा इसने क्या बोला कि कण we note by four से वापस लौटता है, मतलब we note by four से वापस लौटने का मतलब नेगेटिव में होना चाहिए मोमेंटम। तो इसको इधर लाऊंगा इस वाले को, तो आ जाएगा five by four M into is equal to M by eight, इसको काट दो, दो आया, capital M by small M equal to ten. ये लो, ये रेशियो कितना आया हमारा, दस आंसर आ गया इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्प्रिंग है बेटा, जैसे ये स्प्रिंग थी हमारी, इसका स्प्रिंग कांस्टेंट के है, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, लेंथ का ratio one is to three. बोल देता हूं के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा किसके बेटा, एल के, जिसका एल कम उसका के ज्यादा होता है। तो बेटा इसको काटने का तरीका मैं कह दूं, इस वाले भाग और इस वाले भाग के लिए डायरेक्ट ट्रिक लिख लेते हैं। तीन और एक कितना हो गया, चार, दोनों का रेशियो का सम कर लो फोर फोर, इसका खुद का रेशियो कितना वन, इसका खुद का रेशियो कितना थ्री, ये लो ये आंसर। छोटे वाले का देखोगे तो फोर के, बड़े वाले का देखोगे तो फोर बाई थ्री के, कोई सोचने वाली बात। और देखो बेटा, ए वेव ऑफ एम्पलीट्यूड, आपको एम्पलीट्यूड दिया गया है, देखो सभी में एक जैसा आ रहा है 360, यानी आपको v दिया गया है 360 मीटर पर सेकेंड, वेवलेंथ 60 मीटर, आपको लैम्बडा दिया गया है 60, is travelling along positive x direction. ध्यान दे पहले तो बेटा, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन का मतलब क्या लिखा जाएगा कि भाई ये देखो पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, ये तो हमारी पॉजिटिव डायरेक्शन है, बट ये कैसी है, नेगेटिव। आपको सिखाया भी जाता है कि या तो इसको जीरो के बराबर पुट करके देख लो, एक्स अपॉन टी का वैल्यू कैसा आता है, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव डायरेक्शन, नेगेटिव है तो नेगेटिव डायरेक्शन आएगा। परंतु यहां दो में से आंसर देना है। मैं एक बार इस तीसरे को चेक करता हूं बेटा, तीसरे में लिखा गया y बराबर 0.2 साइन, देखना इसको मल्टीप्लाई करूंगा अंदर, 12 पाई टी माइनस बड़ा लिखा गया 2 pi upon sixty into x. देखो इसे क्या लिखेंगे, के, और याद है के एंगुलर वेव नंबर के, तो के का वैल्यू कितना बेटा, 2 pi upon lambda, this is equal to 2 pi upon sixty. तो ये लैम्बडा का वैल्यू कितना आया 60, तो आंसर कौन सा हो गया बेटा हमारा, यही हो गया। इसके अकॉर्डिंग देखोगे तो जो लैम्बडा का वैल्यू आएगा वो कुछ अलग आएगा, 60 नहीं आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेम्परेचर है, स्पीड है, कोई कहानी नहीं, v proportional to root T होगा बेटा, v1 by we to बराबर अंडर रूट ऑफ, देखो 27 डिग्री सेल्सियस है, केल्विन में कितना बेटा 300, ये टेम्परेचर कितना हो जाएगा T2, आपको निकालना है। V ने V को मार दिया तो T2 का वैल्यू कितना आया 1200 केल्विन। डिग्री सेल्सियस में लिखोगे तो 273 माइनस कर दोगे बेटा, तो कितना आएगा 927 degree Celsius. Next question, मोमेंट ऑफ इनर्शिया दिया गया बेटा, देखो कोई भी जनरलाइज हुआ, आई प्रोपोर्शनल हुआ m into are square, समझो ये हुआ, ठीक बेटा जी। या मैं ऐसा लिख दूं इक्वल टू भी लिख सकते हैं, कोई भी जनरल एक कांस्टेंट हो जाएगा। मैंने कहा कि भाई अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया में चेंज की बात करेंगे तो m में कोई चेंज नहीं आएगा। चेंज किस में आएगा बेटा, लिख देता हूं two I over I equal to M into, देखो बेटा ये क्या लिखा गया, m में कोई चेंज नहीं है तो two delta R over R, भाई आर में टू टाइम्स चेंज आएगा हमारा, हम ये लिखेंगे। और आर में चेंज होने को क्या लिखा जा सकता है बेटा, आर के चेंज को लिख सकते हैं अल्फा डेल्टा टी। ये लो, ये डेल्टा आई ओवर आई आ गया, आई को इधर मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ गया two alpha I delta T. ये लो खत्म कहानी। अगला क्वेश्चन देखो बेटा, ideal system can be brought from stage A to B, A से बी तक ला रहे हैं अलग अलग तरीके से बेटा। इसका मतलब डेल्टा यू सबके लिए क्या हो गया रे भाई, delta U one, delta U two, delta U three सबके लिए कांस्टेंट यानी सेम हो गया। तो जिसका एरिया ज्यादा हुआ, इसका मतलब ऐसा लिखूं भाई डी क्यू बराबर डब्ल्यू, ये लिखता हूं प्लस कांस्टेंट। क्या ये कांस्टेंट तो सब में सेम हो गया डेल्टा यू। अरे कांस्टेंट का मतलब क्या हुआ यार, क्या डेल्टा यू ही तो हुआ, तो डेल्टा यू सबके लिए क्या हुआ बेटा सेम। तो डी क्यू बराबर डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू, जब ये सब में ये सेम हुआ तो जिसमें डब्ल्यू ज्यादा है उसमें हीट भी क्या होगी ज्यादा, जिसमें वर्क डन कम होगा उसमें हीट भी क्या होगी कम होगी। तो देखो बेटा जी सबसे कम वर्क डन किसका रहा होगा, देखो ए एफ और बी, सबसे कम एरिया इसी का रहा। तो एरिया देख लिया अपन ने ए एफ बी का, ए एफ बी का, तो आंसर क्या आ गया हमारा ए एफ बी। नेक्स्ट बेटा मिक्सचर का सवाल हुआ, गामा मिक्सचर होता है N one C P one plus N two C P two upon N one C V one plus N two C V two. तो बेटा मैं कह देता हूं, देखो गामा लिखता हूं मैं, पहले वाली गैस वन मोल इनटू कैसी है, मोनोएटॉमिक गैस हुई बेटा, मोनोएटॉमिक गैस हुई, उसके लिए अगर मैं सी पी वन लिखूंगा मोनोएटॉमिक के लिए, बेटा सी पी लिखने का तरीका होता है one plus two by F into R. Mono के लिए कितना हो जाएगा तीन, तीन और दो पांच, फाइव बाई थ्री, आर बाद में देख लेंगे, प्लस अगले वाली गैस का वन मोल इनटू, पर डाई एटॉमिक यहां कितना फाइव, तो सेवन बाई फाइव अपॉन, अब आ जाएगा हमारे पास, ओ गड़बड़ कर दिया मैंने, गड़बड़ कर दिया बेटा जी, देखो दोबारा देखना, ये होता है one plus F by two, F by two, तो ये पहले आएगा हमारा तीन, तीन और दो पांच बट्टे दो, यहां आएगा one into five by two plus one into, यहां आ जाएगा अब फाइव प्लस टू तो सेवन, सेवन बाई टू। अब लिखेंगे नीचे one into C V, C V को लिखूंगा three by two plus one into five by two, दो सब जगह कट जाएगा, पांच और सात बारह बट्टे पांच और तीन आठ, थ्री बाई टू। ये हमारा सीपी मिक्सचर आ गया, गामा मिक्सचर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सारा आपको बॉइलिंग के लिए दे रखा है, टेम्परेचर ग्राफ दे रखा है, हीट कर्व दिया गया है बेटा जी। तो करना क्या है, DE represent the boiling point, boiling of water. बेटा डीई बॉइलिंग ऑफ वाटर को डिपेंड कर, प्रेजेंट करता है क्या? नहीं, बॉइलिंग तो स्टीम बन गया बेटा, वेपर बन चुका है, वाष्प बन चुका है डीई पर। तो at B water start boil, B पर नहीं, कहां पर स्टार्ट होता है बेटा? सी पर स्टार्ट, दोनों गलत statement. At C all the water get converted into steam, C पर नहीं होगा, कहां पर होगा बेटा? डी पर। क्या C D represent boiling of water बेटा जी? तो कौन सा आंसर है इसका? फोर्थ आंसर करेक्ट है। Next question, which of the following is incorrect about the charge. आवेश के लिए कौन सी बात गलत है? क्या आवेश संरक्षित रहता है बेटा जी? बिल्कुल कंजर्वेटिव होता है। क्या आवेश क्वांटीकृत रहता है? बिल्कुल सही बात है सब। आवेश विशिष्ट आवेश, विशिष्ट आवेश का मतलब हो गया क्यू बाई एम हमारा। क्या ये कांस्टेंट होता है? नहीं। क्यों नहीं होता? क्योंकि m depends on speed, m बराबर m naught into one minus v by c का स्क्वायर। क्या ये m depend करेगा v पर? तो q by m कभी भी कांस्टेंट नहीं होता, तो ये कांस्टेंट नहीं होता, अपरिवर्तनशील, इनवेरिएंट, परंतु ये परिवर्तित होता है। आवेश की योगात्मक प्रवृत्ति होती है, बिल्कुल होती है, सब एल्जेब्रिक तरीके से जोड़ते हैं। अगला, करंट I और वोल्टेज ग्राफ गिवन है किसी भी धातु के लिए बेटा, मेटल के लिए। बता क्या तू ऐसा लिख सकता है V बराबर I R होता है? मैं one upon R equal to लिख सकता हूं I upon V। क्या इसी को मैं क्या कहूंगा बेटा? Tan theta. किसका स्लोप ज्यादा है? इस वाले का ज्यादा, तो इसका रेजिस्टेंस क्या होगा? R1 कम होगा R2 से। अब बता, जब कंडक्टर की बात करी गई है, मेटल की बात करी गई है, धातु की बात करी गई है, तो तापमान बढ़ाया जाएगा, तापमान बढ़ाया जाएगा तो रेजिस्टेंस धातु का बढ़ जाएगा। तो किसका तापमान ज्यादा हुआ बेटा? T2 ज्यादा हुआ T1 से। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिल्कुल सिंपल सा सवाल हुआ बेटा। यहाँ zero volt zero volt zero volt zero volt zero volt zero, दो सौ बीस, दो सौ बीस, दो सौ बीस, सब जगह दो सौ बीस। मैं कह दूं यहां भी तो दो सौ बीस हुआ, क्या ये ग्यारह सौ है क्या? तो बेटा करंट क्या लिखेगा, इस एक में करंट दो सौ बीस बट्टा ग्यारह सौ, ये लो ग्यारह दो बट्टे दस हो गया, यानी एक बट्टा पांच। क्या इसमें one by five, one by five, one by five, तो इसमें से कितनी गुजरी बेटा? Three by five ampere. Third answer हुआ। Next question, balance weight Wheatstone bridge है भाई, तो बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज होगा तो बेटा आमने सामने वाले का मल्टीप्लीकेशन क्या होना चाहिए? बराबर। दस गुणा चार चालीस बराबर बीस गुणा ये, ये देखो ये क्या लिखूंगा, R into ten upon R plus ten, ये काट दो कितना आएगा दो। हल कर लो बेटा, टेन आर बराबर टू आर प्लस ट्वेंटी, इसको इधर लाएंगे eight R equal to twenty, तो आर इक्वल टू हो जाएगा टू पॉइंट फाइव ओम, तो आंसर आ जाएगा two point five ohm. Next question कौन सा बेटा, स्लोप देखते हैं हम लोग, बता क्या हम लोग ऐसा लिखते हैं dP by dV is equal to minus का पी बाई we, किसके लिए? आइसोथर्मल के लिए। dP by dV equal to minus gamma P by V, किसके लिए? एडियाबेटिक के लिए। तो कौन सी एडियाबेटिक हुई बेटा? बी नंबर एडियाबेटिक है और ए नंबर आइसोथर्मल हुई हमारी, तो बी नंबर एडियाबेटिक और A number isothermal. Next question, direction बतानी है बेटा, देखना भाई ओ पर डायरेक्शन क्या होगी। वायर में करंट इधर जा रही है, मैं राइट हैंड थंब रूल बताऊं, करंट अंदर गई, जिधर करंट जा रही है उधर अंगुलियां फैला लो, जहां पर बी निकालना है उसकी तरफ मोड़ दो बेटा, ये मोड़ दिया, अंगूठा किधर आया? इस तरफ, तो इस वायर के कारण से बी इधर आया। ऐसा ही बेटा करंट बाहर आ रही है, इधर निकालना तो इधर कहीं आया, ये बी इधर आया। ऐसा ही हम लोग इसमें देखते हैं बेटा, बी इधर है, मोड़ा ऐसे तो अंगूठा इधर, इधर की तरफ आया। ऐसा ही इसमें करंट इधर है, मोड़ा इधर तो अंगूठा इधर की तरफ, तो रिजल्टेंट कौन सी डायरेक्शन में आया रे भाई? नीचे की तरफ। नीचे कौन सी दिशा हुई देख लेते हैं। क्या एडी आया? नहीं। सीबी आया? नहीं। एबी ऊपर थोड़ी आया यार, नहीं। कौन सा आया? सीडी के अलोंग आया। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक चुंबकीय सुई जिसकी चौड़ाई मोटाई इसकी लंबाई की तुलना में नगण्य है, क्षैतिज तल में टी आवर्तकाल से कंपन करती है। यदि एन समान भागों में लंबाई के लंबवत तोड़ दिया जाए, एन समान भागों में लंबाई के लंबवत तोड़ दिया जाए तो आवर्तकाल क्या होगा? आवर्तकाल होगा two pi under root of I upon M B. ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, टी समानुपाती आएगा आई अपॉन एम के। बेटा लंबाई एक बट्टा एन हो गई तो एम कितना हो जाएगा? एम बाई एन हो जाएगा। सोचने वाली बात ही नहीं। मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करें आई की, बेटा आई में जनरली एम एल स्क्वायर लिखूं, बाकी सब चीज छोड़ो, एम एल स्क्वायर। एम क्या हो जाएगा नया हमारा? एम बाई एन। लंबाई कितनी हो जाएगी? एल बाई एन। तो क्या जो आई होएगा, क्या वो आई पुराने वाले आई का एन की पावर तीन में आ जाएगा? देखो ये वैल्यू यहां पुट करेंगे तो टी का वैल्यू क्या बन जाएगा? T dash over T equal to under root of I dash I upon N cube into M upon N into M by I. ये लो साहब, एक एन से एन कट जाएगा, एम से एम, आई से आई, एक बट्टा एन हो गया बेटा। तो टी डैश किसके बराबर आया? टी बाई एन के बराबर। सवाल वही है, कंपेरेटिव सवाल। अगला सवाल, magnet is parallel to the uniform magnetic field if it is rotate by, देख बेटा इधर की तरफ हमारे पास ये फील्ड है बी, ये हमारे पास में मैग्नेट है, इधर की तरफ हमने इसको रखा जीरो डिग्री एंगल पे, ठीक। तो मैं क्या लिखूंगा? W बराबर M B cos theta two, पहले सिक्सटी घुमाया, माइनस कॉस थीटा वन, ठीक है बेटा। फिर बात करिए किसका वैल्यू आ जाएगा, यहां से जीरो पॉइंट आठ दिया गया है। डब्ल्यू डैश, अब बोल रहा है ये कि आप इसको घुमाओ, कितना और घुमाओगे बेटा? थर्टी, तो नाइन्टी हो जाएगा, कहां से घुमाया? थीटा 160 से लेकर। ये आपको वैल्यू बतानी है, ठीक। कोस जीरो कितना? एक, कोस सिक्सटी कितना? One by two, one by two minus one, तो माइनस का वन बाई टू, तो M B equal to minus का वन पॉइंट सिक्स। देखो साहब यहां आएगा एम बी का value minus one point six into ये जीरो हो जाएगा बेटा, और ये माइनस का वन बाई टू, तो ये जीरो पॉइंट एट ही आ गया हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल देखो बेटा, इसमें क्या निकालना आपको? ईएमएफ इंड्यूस निकालना है। तो कैसे निकालें? देखो बेटा, बेटा यहां पर आप x पे जाओगे, dx का टुकड़ा तोड़ोगे, उस dx टुकड़े के लिए छोटा सा ये वेलोसिटी रहा होगा तो छोटा सा पोटेंशियल डिफरेंस लिखोगे, वो क्या लिखा जाएगा? V, इसके कारण से B आएगा, B लिखूंगा mu naught I upon two pi x, V B L, L कितना बेटा? dx। ये छोटा सा ईएमएफ टोटल निकालना होगा तो R से लेकर R plus L तक, ये लो हल कर लेते हैं। V mu naught I upon two pi L N R plus L upon R, ये लो आंसर आ गया हमारा। क्लियर हुई बात ये। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, the core of transformer is laminated to reduce. मतलब कोर जो ट्रांसफार्मर की होती है उसको लैमिनेट क्यों करते हैं? देखो आप ध्यान है, स्ट्रिप में तोड़ते हैं बेटा हम लोग, है ना, स्ट्रिप में तोड़कर उसको चारों तरफ से लैमिनेट कर देते हैं ताकि एक इफेक्टिव एरिया जो बचे उसके कारण से इंड्यूस करंट ना हो। इंड्यूस करंट ना हो मतलब एडी करंट को कम करें हम लोग। Next question, in a coil of resistance 10 ohm, सब कुछ ये दिया गया बेटा, आपको बोला गया चेंज इन फ्लक्स निकालना है। देखो ईएमएफ जो होता है उसका magnitude d phi by d t होता है, मैं एक बार लिख देता हूं। और हम लोग अगर करंट निकालना चाहे बेटा तो वो लिखा जाएगा ई बाई are, ये लिखा जाएगा ई बाई are लिखा जाएगा। मुझे डी फाई निकालना, change in flux, I into R into D T, integrate कर देंगे। मैंने लिखा delta phi I into R into T. एक काम कर लेता हूं, I T graph दिया गया है, क्या उसका एरिया हो जाएगा इंटीग्रेशन करने पर बेटा? तो ये एरिया निकालेंगे हम लोग, कितना आएगा? One by two Base into height into resistance कर दिया, दो से दो कट गया, जीरो पॉइंट एक, कितना आया बेटा four weber. Next question, let K1 be the maximum kinetic energy of photoelectrons emitted by light of wavelength lambda 1, है ना। देखो बेटा इसके लिए लिखूंगा मैं, क्या लिखा जाएगा कि भाई H C by lambda 1 equal to phi plus K one, ये हुआ। फिर दूसरे वाले के लिखा and K two corresponding H C by lambda two equal to phi plus K two, यही है। लेमडा वन की जगह तो क्या लिख दूंगा बेटा मैं, टू लेमडा, इसकी जगह लिख दूंगा मैं two lambda, lambda two equal to five plus K one. एक इक्वेशन तो ये है, इसमें दो से डिवाइड कर लेता हूं बेटा मैं, तो देख क्या लिखूंगा, S C by two lambda two five by two plus K two by two, आ गया। दोनों इक्वेशन को माइनस कर दो, ये लो, ये कैंसिल हो जाएगा बेटा जी, यहां जीरो बचा, five minus five by two कितना बचेगा, फाइव बाई टू, ये के वन है minus K two by two, इसको इधर भेज देता हूं, K two by two is equal to K one plus five by two. देखो के वन में कुछ ऐड करेंगे तो के टू बाई टू बनेगा, मतलब ये जो वैल्यू है वो इस के वन से ज्यादा है, तो के टू बाई टू जो हुआ वो ज्यादा हुआ किससे, के वन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, alpha particle moving horizontally makes a head on collision elastically with a proton at rest. What are the ratio of de Broglie wavelength associated with alpha particle and proton just after collision? एक बात तो समझ गए कि लैम्बडा जो होगा वो h by m into V होगा। एक तो ये कहानी, मुझे लैम्बडा ये चाहिए, मुझे पूछ चाहिए alpha particle alpha upon lambda proton equal to, तो बेटा देखो आप सब अगर जानते भी होंगे तो मैं लिख देता हूं mass of, mass of proton upon mass of alpha particle, V of proton upon V of alpha particle. Proton और अल्फा का मास आप जानते हो, प्रोटॉन का कितना एक तो अल्फा का कितना बेटा फोर हुआ करेगा।
बात करेंगे हम लोग वेलोसिटी की, तो वेलोसिटी में ये कहानी होगी, हम मोमेंटम कंजर्वेशन लगाएंगे। विराम अवस्था में स्थित एक प्रोटॉन से एक अल्फा कण क्षितिज सम्मुख टक्कर करता है। अल्फा कण का मतलब फोर वाला, ये भाग रहा है किसी रफ्तार we node से। दूसरा वन मास बोल दिया, मास वन इसका फोर एम, ये रुका हुआ है, दोनों की टक्कर हुई तो फोर वाला जा रहा है we one से, वन वाला जा रहा है we to से, ठीक है, ये जा रहा है। तो हम क्या लिखेंगे, फोर we node बराबर four V one plus V two. ये इक्वेशन नंबर एक हुआ। अगली इक्वेशन कहां से आएगी बेटा, प्रत्यास्थ टक्कर, कोलिजन हो रही है, इलास्टिक कोलिजन, E बराबर one, V two minus V one upon U one minus U two. तो यहां से लिखूंगा V two minus V one equal to V naught. दोनों को माइनस करेंगे बेटा, ये माइनस कर दिया, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस, तो ये वाला कट गया। Five V one equal to three V naught. देखो we one का जो वैल्यू आया वो three by five V naught आया। We one का मतलब किसका आया बेटा, ये अल्फा पार्टिकल का आया, इसको अल्फा नाम दे देता हूं। अब we one का वैल्यू आप किसी में भी रख दो, यहां रख दोगे थ्री बाई फाइव, तो इधर हो जाएगा हमारे पास एट बाई फाइव, तो we to का वैल्यू आएगा eight by five V naught. मुझे चाहिए वीपी, वीपी मतलब प्रोटॉन, प्रोटॉन मतलब दूसरे का, यानी V two by V one चाहिए बेटा, तो eight by five upon three by five यानी एट बाई थ्री, तो यहां लिख देंगे एट बाई थ्री, ये कैंसिल कर दो तो टू इस टू थ्री, ये हमारे पास two is to three answer आ गया किसका, थर्टी थ्री का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, light coming from a discharge tube filled with pure hydrogen falls on the cathode of, बेटा एक्साइटेड स्टेट के लिए हाइड्रोजन का जो एनर्जी है वो कितना, 13.6, और इसका सरफेस वर्क फंक्शन कितना दिया गया, चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो कितना बचा बेटा ये 9.6 बचा गया, ये देखो 9.6 बच गया, 9.2 बचा, कितना बचा है देखो, ये हो गया फोर कम हो गया तो 9.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। कम से कम इतना चाहिए ये, या इससे ज्यादा चाहिए ताकि फोटो करंट क्या बन जाए हमारी, जीरो हो, कोई करंट पास ना हो। यहां तक तो करंट मिल सकती है, तो इससे ज्यादा कौन सा आंसर आया हमारा, 10 वोल्ट। Next question.
Focal length of convex mirror is 10 centimetre, image of an object placed at 20 centimetre. बेटा कॉन्वेक्स मिरर, ये वाला मिरर, फोकस कितनी है इसकी? 10 सेंटीमीटर। क्या बोल रहा है? ऑब्जेक्ट प्लेस्ड एट 20 सेंटीमीटर, यहां 20 पे रखा ऑब्जेक्ट को, तो कहां बनेगी इमेज? क्या 20 पे बनेगी? नहीं बनेगी, बना के देख लो, नहीं बनेगी। अगला, image of an object placed at 10 centimetre, 10 पे रखा गया तो इंफिनिटी पे नहीं, ये कॉनकेव थोड़ी है यार, कॉन्वेक्स है ये, तो वर्चुअल बनेगी इसकी, तो उल्टा बनेगा काम, तो पता नहीं कहां बनेगा। तो इसका मतलब दोनों ही बात सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले बेटा सेकंड पार्ट हुआ हमारा, ये फर्स्ट पार्ट था, अगले पार्ट पे हम लोग चलते हैं। तो अगला पार्ट है हमारा सबसे पहले वेक्टर का। सिंपल सवाल ही हुआ हमारा बेटा, ए क्रॉस बी क्या लिखेगा? ए बी साइन थीटा बराबर रूट तीन A B cos theta, A B से ए बी कैंसिल, तो टेन थीटा का वैल्यू कितना आया बेटा? रूट थ्री, तो थीटा कितना आ गया? 60 degree. Next question, the radius of two air bubble are in the ratio of four is to five, excess pressure delta P equal to forty by R या टू टी बाई are जो भी है यार, मैं तो कह रहा हूँ proportional to one upon R, तो delta P one upon delta P two equal to R two by R one. R two कितना दिया गया बेटा अपन को? Are to का वैल्यू हमारे पास उल्टा रेशियो हो गया उसका, तो five is to four. Next question, अब की बार सवाल देखते हैं कि स्क्वायर है, hole of side length L is made at depth of Y. बेटा ये देखो, ये कोई कंटेनर है, ऊपर से वाई पर एक एरिया एल स्क्वायर का हाइट का, एल स्क्वायर का वो बनाया गया है, एल लेंथ का स्क्वायर होल बनाया गया है। तो इससे जो मास रेट बाहर आएगी बेटा, इससे बाहर आने वाला रेट होगा area into velocity root two G into I. दूसरा बोला, एक दूसरे फोर वाई डेप्थ पर सरफेस से सर्कुलर होल बनाया गया, यहां से कितने बनाया गया बेटा? फोर वाई पे, उससे निकलने वाला पानी, उसका एरिया होगा pi R square into velocity होगी root two G into four Y. Cancel कर लो, दोनों बराबर दिए गए हैं बेटा। देखो यहां पर मैं कहूंगा एल स्क्वायर इक्वल टू फोर का टू हो गया, टू पाई आर स्क्वायर, तो आर का वैल्यू क्या आया? L upon under root of two pi. ये एल और आर में रिलेशन आ गया, L upon two pi. Next question है, प्रदर्शित चित्र में चिकने क्षैतिज तल पर दो बक्से स्प्रिंग से जुड़े हैं। एक नियत बल F M2 पर आरोपित किया जाता है, इस पर बल लगाया गया। जब निम्न में से सत्य कथन कौन सा है? स्प्रिंग की लंबाई लगा, लंबाई में लगातार वृद्धि होगी यदि M1 बड़ा है M2 से, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। बक्से, बक्से उनके द्रव्यमान केंद्रों के सापेक्ष सरल आवर्त गति करते हैं। Blocks starting performing S H M, बेटा ये जो सेंटर ऑफ मास पे बैठोगे तो आपको ये ब्लॉक कैसे करते हुए दिखाई देंगे, ऐसे, क्योंकि फोर्स कहाँ लगेगा हमारा, फोर्स तो सेंटर ऑफ मास पे पढ़ाया जाता है, तो फोर्स सेंटर ऑफ मास पे लगेगा, विथ कांस्टेंट एक्सेलरेशन जाता हुआ दिखाई देगा। तो blocks starting start performing oscillation about the centre of mass the system with increasing amplitude, ये नहीं है। फिर ये भी तो ये हमारा सही आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। A rod is fixed between, between two points at 20 degree Celsius. The coefficient of linear expansion of material of rod is this. Young's modulus of this, find the stress developed in the rod is the temperature. बेटा क्या हुआ, कौन सी स्ट्रेस है ये? तापीय प्रतिबल, थर्मल स्ट्रेस। थर्मल स्ट्रेस की बात करेंगे तो Y alpha into delta T, ये थर्मल स्ट्रेस हो गया। Y का वैल्यू कितना है? 1.2 into ten to power eleven, one point one into ten की पावर माइनस पाँच। डेल्टा टी कितना है? 10, तो 5 तो 4 तो ये 7, 10 की पावर 7, 1.2 गुणा 1.1 गुणा 10 की पावर 7। देखो तो ये हो जाएगा 1.32 गुणा 10 की पावर 7। तो पहला आंसर भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब की बार हीट का सवाल है, हीट ट्रांसफर का। बेटा मैं तो कह रहा हूं हीट का सवाल ही नहीं है, करंट इलेक्ट्रिसिटी का है। जंक्शन का टेम्परेचर पता करना है, जाने वाली करंट सारी ऐसी की ऐसी मान लो। देख क्या लिखूंगा, T minus zero upon resistance R, क्योंकि सब एक जैसी है तो सभी का प्रतिरोध क्या हुआ बेटा, समान हुआ। एक प्लस जाने वाली current I one, I one, I two, I three, तो आई टू लिखूंगा बेटा टी माइनस नब्बे बट्टा आर प्लस टी माइनस नब्बे बट्टा आर बराबर जीरो। आर सब में कट जाएगा, 1 2 3, तो टी का वैल्यू आएगा 180 बट्टा तीन, 60 डिग्री। कितना आया? 60 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, इसने बोला कि दो बॉल है, इनके अकॉर्डिंग दिया गया बेटा। देखो पहली बात, आवेश समान है चाहे अलग हो, इस एंगल पर आवेश के समान और अलग होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि दोनों पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स तो सेम ही लगेगा, चाहे वो चार्ज बड़ा हो चाहे वो चार्ज छोटा हो, मतलब चार्ज से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बात आती है भाई मास से, हम लोग चेक करेंगे बेटा। ये वाले पे फोर्स एफ ई इधर लगेगा, इधर एम जी लगेगा, ये वहां पर दो एम जी लगेगा, ये एफ ई लगेगा। ज्यादा फोर्स ये हुआ तो ये एंगल क्या होना चाहिए था, कम। इस वाले का आंसर देखेगा तो थीटा वन कम होना चाहिए था थीटा टू से, जो कि उल्टा दे रखा है। फिर देखो नीचे एम जी सेम है दोनों पे, दोनों पे फोर्स भी सेम होगा, होगा बिल्कुल, क्योंकि दोनों पे एम जी सेम, दोनों पे एफ ई सेम, तो बीटा वन बराबर बीटा टू होना चाहिए था। अगला देखते हैं बेटा, दोनों पे चार्ज तो सेम है, एफ ई तो सेम होगा, भारी कौन सा हुआ, टू एम जी, तो अल्फा वन छोटा होगा अल्फा टू से, तो तीसरा आंसर सही मिल गया बेटा, क्योंकि बेटा इलेक्ट्रोस्टैटिक इधर लगेगा वो तो सेम लगेगा, नीचे जो लगेगा उसमें इधर ऐसा ज्यादा लग गया ये, तो जो ज्यादा होगा उसकी तरफ एंगल क्या होगा, कम, तो ज्यादा फोर्स होगा उसकी तरफ एंगल क्या हुआ, कम हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर जनरल सवाल है बेटा, एक स्क्वायर प्लेट हुई बेटा, अब बताओ इसको क्लोज करोगे, क्लोज करोगे तो कितने क्यूब की जरूरत पड़ेगी बेटा, एट क्यूब की। एट क्यूब से जो फ्लक्स पास होगा वो क्यू बाई एप्सिलॉन नोड, तो एक क्यूब से कितना होगा, वन क्यूब से Q by eight epsilon naught. एक क्यूब में छह फेस होती है, और अगर ऐसी कंडीशन की बात करी जाए बेटा इस चार्ज के लिए, तो तीन फेस से जो गुजरने वाला फ्लक्स होगा हमारा, एक तो ये वाली फेस, एक ये वाली, एक उधर वाली, ये वाली, इन तीनों फेस का फ्लक्स क्या रहेगा, सेम रहेगा, जो जीरो के बराबर होगा। तो बचे कितनी, तीन, मतलब ये किससे आया बेटा, थ्री फेस से आया है, तो वन फेस से कितना हो जाएगा हमारा, one by twenty four Q by epsilon naught. ये लो fourth answer. Next question, the numerical value of charge on either, बेटा स्टेडी स्टेट में इसको हटा दो, इसमें करंट बहेगी, कितनी बहेगी पहले वो बता देता हूं। आई बराबर, इसको हटा दिया गया, आई बराबर ई बट्टा capital R two plus small R, यही बहेगी।
इस पे जो पोटेंशियल होगा वही पोटेंशियल यहां होगा और यही पोटेंशियल यहां होगा बेटा जी, दोनों पे सेम पोटेंशियल होगा। तो मैं पोटेंशियल निकाल लेता हूं इसके लिए। देखो बेटा V minus E, ये ऐसे करंट जाएगी तो ये प्लस ये माइनस है ना, V minus E plus I R, I into R किसके बराबर, जीरो के बराबर। V का वैल्यू निकाल लो बेटा, इसको उधर भेजकर E एलसीएम लिया R2 plus R minus small r, R2 plus R, R से R कैंसिल हो गया, तो V का वैल्यू आएगा R2 into epsilon upon R2 plus R। ये तो V आया, तो चार्ज निकाला Q बराबर CV, तो C से मल्टीप्लाई कर दो, यह आंसर आ गया बेटा C into E into R two upon R two plus small r। Next question, एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, सेपरेशन D है, charge with help of battery so that U naught energy stored. बेटा you note energy आई जब आपने इसको ये कोई भी वोल्टेज लगा दिया। Plate of dielectric constant K and thickness D is placed between the plate. अब की बार एक डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट रख दिया, परंतु बैटरी अभी भी वही है, तो कैपेसिटेंस क्या हो जाएगा, के सी, तो क्या हो गया के इंटू you not. तो नया आंसर आ गया हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला बोला कि which of the following statement are true, कौन सी बात हमारी सही है, कौन सी बात हमारी गलत है। भाई प्रॉपर्टीज है कुछ। All the radioactive element decay exponentially with time, बिल्कुल सही बात है भाई, ई की पावर के अंदर ही एक्सपोनेंशियली डिक्रीमेंट की बात करते हैं बेटा हम लोग, इसका मतलब ये बात तो सही है, प्रॉपर्टी है हमारी है। Half life time of radioactive element is the time required for one half of radioactivity atoms to disintegrate. बेटा ऐसा बोला गया कि हाफ लाइफ वह समय होता है जब उस मटेरियल के, उस रेडियो एक्टिविटी के आधे जो न्यूक्लियस या आधे जो हमारे एटम्स थे वो डीके हो चुके हैं। इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी सही है। Age of the earth can be determined by radioactivity dating. बेटा बिल्कुल सही बात है कि रेडियो एक्टिविटी के कारण से हम लोग उस एज फाइंड करते हैं, है ना।
Half life time of radioactivity element is 50%, बिल्कुल झूठ बोल रहा है ये, जब ये सही है तो अपने आप ही झूठ हो गया ये। तो आंसर पहला दूसरा और तीसरा, पहला दूसरा और तीसरा, मतलब थर्ड ऑप्शन करेक्ट हुआ बेटा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन चौथा हुआ, इसके लिए बोला गया कि फोकस एफ टू एफ के उत्तल लेंस पर चित्रानुसार एक स्थान पर है एक सेंटीमीटर। बेटा इसका जो है वो डायमीटर कितना है, एक सेंटीमीटर है। तो दूसरे लेंस पर यह पुंज किस प्रकार निर्गत होगा, है ना, वो देखते हैं कितने डायमीटर में पास होगा बेटा। तो मैंने आया भाई ऐसे आएगी रे, ऐसे चलेगी बेटा, ऐसे चलेगी, ठीक। ये एफ है, ये वन है, देखना ये टू एफ है, तो बेटा सिमेट्रिक ले लो इस ट्राइंगल को एक तरीके से। ये ट्राइंगल देखो, दो ट्राइंगल बन गए सिमेट्रिक, मतलब ये सीधी बात खत्म। ये कितना बन जाएगा, थीटा लेकर कर दो या तो टेन थीटा से या सिमेट्रिक कर दो। तो सिमेट्रिक में ये कितना बेटा वन, ये कितना एफ इक्वल टू, ये एक्स मान लेते हैं, ये टू एफ, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया टू सेंटीमीटर। तो अपसारी अभिसारी और तो ये रहा, ऐसा निकल जाएगा अब ये। परंतु अब की बार डायमीटर क्या हो जाएगा इसका बेटा टू सेंटीमीटर, पहले कितना था एक सेंटीमीटर पे इंसिडेंट हुआ था। Next question, dispersive power of the prism depends on material of the prism. क्या प्रिज्म का मटेरियल अलग अलग कलर के लिए अलग अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स शो करता है, या मैं कह दूं कि भाई ये मटेरियल पर डिपेंड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां चलते हैं बेटा। आई बराबर N E A V D, देखो अगर मैं कह दूं वी डी की बात करी जाए तो I upon N E A, N E A, ये हो गया हमारा। जब टेम्परेचर कम करोगे सेमीकंडक्टर में, टेम्परेचर कम करने से नंबर ऑफ ये जो इलेक्ट्रॉन्स थे या फ्री चार्ज कैरियर है एन ई, वो क्या हो जाएंगे बेटा, कम हो जाएंगे। ये कम हुई तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी बेटा, वीडी हमारा बढ़ जाएगी वेलोसिटी। तो दूसरा आंसर है एन ई डिक्रीज और एन ई डिक्रीज और वीडी इंक्रीज। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये हमारा सेमीकंडक्टर का सवाल हुआ बेटा। इसमें हम लोग एज ए ट्रू टेबल की तरह काम करवाएंगे बेटा जी। देखो बेटा क्या है, मान लो मैं इसका ट्रू टेबल बनाता हूं, देख एक बार ट्रू टेबल बना लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं इसके लिए।
देखो बेटा ये ए है, ये बी है, शुरू शुरू में देखना ये वन है, ये जीरो है, फिर देख लेता हूं ये वन है और ये भी वन है, फिर देख लेता हूं ये जीरो है, ये वन है, फिर ये वन है, ये जीरो है, बाकी आगे चलता जाएगा। देख बेटा इसको वन ले लिया, इसको जीरो ले लिया, देखना ये वन है तो ये क्या हो जाएगा, यहां पर जीरो हो जाएगा, ये जीरो है तो ये वन हो जाएगा। समझ गए बात को? ये नोड की तरह, नेगेटिव की तरह काम करेगा, इसका उल्टा हो जाएगा। अगर ये नहीं होता तो बेटा ये किसकी तरह, देखना ये नहीं होता तो ये हमारे पास जीरो देता, अगर ये जीरो देता तो अब कितना हो जाएगा वन, और वन का क्या हो जाएगा जीरो। इससे आउटपुट क्या मिलेगा, वन और वन होता तो ये जीरो और जीरो होता, जीरो और जीरो तो ये वन, ये वन और वन तो ये जीरो, अगेन जीरो, फिर से वही हो गया जीरो, फिर से हो गया जीरो। यानी अब देखो अगर ये लास्ट में देख लेता हूं, ये जीरो जीरो होता, ये भी जीरो ये भी जीरो, तो ये वन ये वन, ये वन वन तो ये जीरो, ये वन जीरो तो ये वन, तो आउटपुट क्या होता बेटा, वन होता अब की बार। तो आंसर कौन सा बन गया, देख रहे हो टू टेबल हमारा। तो बेटा ये हमारे पास DANGAL04 का हमारा टेस्ट पेपर था, इसका सॉल्यूशन अपन ने देखा है। Thank you.